नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल ayushi woman empowerment में। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो सबसे पहले मेरे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करें। मेरे टोटल थ्री चैनल्स हैं, अगर आपने उनको अभी तक विजिट नहीं किया है तो ज़रूर विजिट करें। मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उनकी लिंक दे दी है और उन्हें भी Subscribe करें। आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ सेवन टिप्स जो कि आपको मदद करेंगी covid 19 pandemic में एक अच्छा Job पाने के लिए। मैं जो भी आपको टिप्स दे रही हूँ उनको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी, तो आप उनको विज़िट कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो सबसे पहले जो ज़रूरी है covid 19 सिचुएशन में Job के लिए वो है कॉन्फिडेंस और काम। तो सबसे फर्स्ट टिप है मेरी, be confident and calm. Confidence success की है, ये मेरी भी सक्सेस की है। मैं बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट स्टूडेंट नहीं रही हूँ, लेकिन बहुत Confident हूँ और मैंने हर Job को अपने कॉन्फिडेंस से ही गेन किया है। सिचुएशन बहुत एडवर्स है क्योंकि अभी कोविड की वजह से हम सब लगभग सभी लोगों ने अपने शहरों को छोड़ा था, बड़े शहरों को छोड़ा था और अपनी अपनी सिटी में वापस चले गए थे। लेकिन जैसे ही सिचुएशन नॉर्मल हुई है दिवाली के बाद, बल्क में जो लोग गए थे वो वापस शहरों की तरफ वापस आए हैं। तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लेकिन ऐसा नहीं है कि अपॉर्चुनिटीज़ ख़त्म हो गई है। हमने कोविड ड्यूरेशन में बहुत ही अच्छी चीज़ें सीखी हैं, डिजिटल वर्ल्ड को देखा है, तो जितनी अभी तकलीफ़ें हैं उससे कहीं ज़्यादा बूम अब आने वाला है। और जैसे ही बूम आएगा वैसे ही आप स्किल्ड हैं, Confident हैं, तो आपको गुड opportunity मिलेगी। तो इसलिए कॉन्फिडेंस रहिए, कामली अपनी हर opportunity को गेन करिए। नंबर टू टिप है मेरी, मेक to-do list. एक प्रॉपर डायरी बनाइए, आपको दिन भर में उसमें क्या-क्या करना है उसको प्रॉपर नोट डाउन करिए। फॉर एग्जांपल, मैं सुबह उठती हूँ और उसमें जो जो मुझे करना होता है उसकी प्रॉपर लिस्ट बनाती हूँ। फॉर एग्जांपल, मुझे योगा करना है, आफ्टर that मुझे कुकिंग करनी है, फिर मुझे वीडियो क्रिएट करना है, फिर मैं रिज्यूम्स सेंड करती हूँ, उस दिन की वैकेंसीज़ को देखती हूँ और आगे व्लॉग चैनल का शूट करती हूँ और अपलोड करती हूँ। तो बेसिकली आपकी जो भी लिस्ट है उसको आप प्रॉपरली डायरी में मेंटेन करें, इससे आपका स्ट्रगल बहुत इजी हो जाएगा और आपको स्ट्रगल करते टाइम ये पॉइंट्स मिलते जाएंगे कि आपका क्या मिसिंग है और आप नेक्स्ट डे उसे कवर अप कर सकते हैं। अब जो मेरी नेक्स्ट टिप है वो है इम्प्रूव your skills. Skills के ऊपर कोई भी बाउंडेशन नहीं है। आपकी ये स्किल्स आपकी कम्युनिकेशन भी हो सकती है, आपका Technical सर्टिफिकेशन भी हो सकता है, आपकी मार्केटिंग स्किल्स भी हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि आपको कम्युनिकेशन पे ही वर्क करना है, हो सकता है आपको मार्केटिंग ज्वाइन करनी हो। मार्केटिंग की भी स्किल्स कोई आसान नहीं होती है, हर किसी को कन्विंस करना आसान नहीं होता है, तो उस स्किल्स को सीखिए। Technical स्ट्रॉन्ग करना है तो आप डिफरेंट कोर्सेज ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप उन्हें अटेंड करिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने Technical नॉलेज को इम्प्रूव करिए। तो बेसिकली जो आपको ये टाइम मिला है इसे पूरी तरह से अपने स्किल्स को इम्प्रूव करने में लगा दीजिए।
इसके बाद सोशल मीडिया को पूरा अप टू मार्क रखिए, चाहे आप Facebook पे हैं या फिर आप Twitter पे हैं या LinkedIn पे हैं, ये अकाउंट्स को पूरा अप टू डेट रखिए और LinkedIn पे अपनी प्रॉपर प्रोफाइल बनाइए, अपने एक्सपीरियंस को पूरी तरह से उसमें मेंशन करिए। मैं अपनी LinkedIn प्रोफाइल डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप मेरी भी विज़िट कर सकते हैं। इसके बाद आप naukri.com पे अपडेट करिए, जॉब्स अलर्ट पर एक्टिवेट करिए, naukri.com, shine, जितनी भी Job alerts करने वाली वेबसाइट्स हैं उन सब पे रजिस्ट्रेशन करिए। इससे रोज़ के नोटिफिकेशन आपकी सिटी में जो भी है आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग वो आपको मिलेंगे और आप उसको शॉर्टलिस्ट करके वहाँ पे इंटरव्यू के लिए जा सकते हैं। इसके बाद जो आपका LinkedIn कनेक्शन है उसे इफ़ेक्टिवली कैसे यूज़ करना है। जैसे Facebook पे आपके फ्रेंड्स होते हैं, आप उन्हें फ्रेंड्स बोलते हैं, वैसे ही अगर आप LinkedIn पे फ्रेंड्स होते हैं उन्हें हम कनेक्शंस बोलते हैं। ये कनेक्शंस बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि Facebook पे तो कोई भी ऐड हो जाता है और उल्टी सीधी बातें भी करता है, लेकिन LinkedIn पे प्रॉपर आपको कॉरपोरेट वर्ल्ड मिलेगा, आपको Technical वाले बंदे मिलेंगे, सॉफ्टवेयर वर्ल्ड मिलेगा, आपको टीचिंग वाले पर्सन मिलेंगे। कहने का मतलब ये है कि जो वेल क्वालिफाइड लोग हैं वही आपको मिलेंगे LinkedIn पे। तो उन कनेक्शंस से ज़्यादा से ज़्यादा socialite हो, हो सॉरी socialite होने की कोशिश करिए, कॉफ़ी मीटिंग्स ऑर्गेनाइज करिए ताकि आप अपनी नीड को बता सकें कि हम न्यूज opportunity को देख रहे हैं और अपने रेज्यूम को शेयर करिए। सबसे इम्पॉर्टेंट जो टिप है वो मेरी नेक्स्ट टिप है, that is share your resume on Facebook and LinkedIn connections. जो आपकी Facebook प्रोफाइल है, जो आपकी LinkedIn प्रोफाइल है, उस पर अपना प्रॉपरली रेज्यूम को शेयर करें। अगर आप फीमेल हैं तो अपना मोबाइल नंबर ज़रूर हाइड कर दिए क्योंकि असामाजिक तत्वों की कमी नहीं है, वो आपको कॉल कर करके परेशान करेंगी। कोई भी ऑथेंटिक कंपनी ऑर्गेनाइजेशन अगर आपको सेलेक्ट करती है इंटरव्यू प्रोसेस के लिए तो वो प्रॉपर आपको ईमेल करेगी, इसीलिए अपना ईमेल आईडी शेयर करें, कभी भी अपना फ़ोन नंबर शेयर ना करें। सबसे इम्पॉर्टेंट टिप जो है covid 19 ड्यूरेशन में वो है कैमरा को फेस करना। इंटरव्यू वन टू वन नहीं हो रहे हैं, आप रिज्यूम भेजें या आप रिज्यूम ड्रॉप करने जाएं, दोनों ही केसेस में पॉसिबिलिटी है कि आपका आ, या तो skype पे इंटरव्यू होगा या zoom पर होगा या फिर Google Meet पे होगा। तो किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप इजीली इंटरव्यू कैसे दे सकते हैं उसके लिए अपने रूम को प्रॉपर रेडी रखिए, अपने मोबाइल को और हेडफोन को सबको सिचुएशंस के अकॉर्डिंग सेट करके रखिए कि एक पोजीशन पे अगर आपका कॉल आ जाए इंटरव्यू तो आप उसको अच्छी तरह से देखिए, दे सके इंटरव्यू को सक्सेसफुल। तो ये थी मेरी टिप्स, होप आपके लिए बेनिफिशियल होगी और अगर बेनिफिशियल है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much.